Hi everyone, welcome back to my channel. तो अभी मॉर्निंग के बज रहे हैं साढ़े आठ और खुशी आप देख सकते हो फ्लावर्स तोड़ रही है। तो हमारे यहाँ पर पेड़ पर ना एक भी फ्लावर्स रहने नहीं दिए थे। छोटे छोटे बच्चे और जो लेडीज़ है ना उनके हाथ नहीं पहुँचते हैं ऊपर, तो वो जो है छोटे पेड़ से ही तोड़ के ले जाती है। और हमारे यहाँ पर भी बहुत से फ्लावर्स आए थे, बट लेडीज़ ले ले गई और भगवान जी की जो हमारे भगवान जी है गणपति बापा उनके लिए ले गई, तो कोई बात नहीं, उनका हो या हमारा, भगवान जी तो सारे के सारे सेम है। और ये देखिए यहाँ पर वातावरण आप देख सकते हो बहुत अंधेरा सा हो रखा है और थोड़ी देर पहले पानी भी गिरा था। तो ये माला रेडी की है खुशी ने, जो उसने फ्लावर तोड़ के लाई थी ना, उसी फ्लावर से उसने माला रेडी किया है और वो रोज़ ही करती है अपने बापा के लिए और उसे बहुत खुशी मिलती है, बापा की सेवा करती है। तो रोज़ माला तैयार करती है और गणेश भगवान जी को अर्पित करती है। ये देखिए हमारे बापा कितने क्यूट और मासूम से है ना, कितने अच्छे, मुझे तो बहुत पसंद आते हैं। तो ये हमारे बापा को माला चढ़ा दी है और आज मुझे दिए लगाने हैं फ्रेंड्स। तो दिए किस चीज़ के लगते हैं वो भी मैं बता दूँ। तो ये देखिए, पहले तो आप देख लीजिए मेरा ये डेकोरेशन मैंने किस काइंड ऑफ से किया है। ये दिए बनाए हैं। तो ये दिए ना, ये जो धागा है ना येलो कलर का, ये हमारी जो हरतालिका का जो तीज का त्यौहार था, हरतालिका की जो पूजा थी ना, उस दिन ये धागा इसमें हमें नॉट लगानी होती है टेन, हमारी तो एट ही होती है। तो उस दिन नोट लगाते हैं, इसकी पूजा होती है। और फिर जिस दिन हम ये आरती वगैरह मतलब कि व्रत, जिस दिन हम संकल्प छोड़ते हैं ना, उसी तरह से ये व्रत छोड़ना होता है। तो ये व्रत छोड़ने के लिए ये दिए बनाए जाते हैं गेहूं के आटे से और फिर उनकी पूजा की जाती है। गणपति बाप्पा की भी पूजा करते हैं। मैंने छोटू सा गणपति रखा है बीच में, आप देख सकते हो। तो कुछ इस तरह से पूजा करने के बाद दिए लगाते हैं। और ये दिए जब सम हो जाएंगे ना, और ये जो धागा है ना, ये अभी मैं बाप्पा के गले में रखूँगी और फिर बाद में ये जो दिए सम हो जाएंगे तो फिर मैं इनको, इसको ये धागे को ना मेरे गले में डालूँगी और बस एक दिन के लिए रखना है और अगले दिन हमें नदी में विसर्जन करना है। तो मेरी पूजा हो चुकी है, आप देख सकते हो। और मैं यहाँ पर अपने ब्लाउज़ की कटाई करने बैठी थी बिकॉज़ मुझे ना ये ऑरेंज कलर का ब्लाउज जो है संडे के दिन चाहिए है, मतलब कि हमारे हाथ से आरती होने वाली है सार्वजनिक गणपति की। तो मैं यहाँ पर कटाई कर रही थी। और ये हमारा पिछला रूम है, मतलब कि बेडरूम हमारे पीछे जो है ना वो वाला रूम। तो यहाँ पर मैं कटाई कर रही थी और खुशी ने मेरा यहाँ पर थोड़ा बहुत शूट कर लिया था।
तो आप देख सकते हो। और मैं जब कटाई कर रही थी ना तो खुशी इतनी मुझे परेशान किए जा रही थी, मम्मा मेरा ब्लाउज स्टिच करो, मेरा ब्लाउज स्टिच करो। तो उसको भी मतलब बड़ा शौक़ आ रहा था अपने ब्लाउज़ सिलवाने का। तो खुशी ना बहुत ही ज़्यादा परेशान करती है और भूतनी के जैसी शरीर में प्रवेश कर जाती है यार। मतलब वो भूतनियाँ होती है ना, कैसे शरीर में घुस जाती है, प्रवेश कर जाती है तो पीछा नहीं छोड़ती। उसी काइंड ऑफ से हमारी खुशी है। तो राज के पापा ने ये सब्जियाँ वगैरह लाए हैं, ये है फ्लावर, आप देख सकते हो। और भिंडी खुशी अकेली खाती है, इस वजह से कम लाए हैं, because बाकी की जो फेंकने में जाती है, तो ये केली लाए हैं बच्चों के लिए। और ये लेमन आजकल तो कोरोना वायरस का ज़्यादा ही असर है हमारी तरफ, तो लेमन का जूस करने के लिए। और ये विटामिन्स की गोलियाँ हैं फ्रेंड्स, ये राज के पापा ने लाए हैं आज, पता नहीं किसी ने बोला होगा तो उस वजह से लेके आए हैं। और ये मीठी है, ऑरेंज फ्लेवर की है, ये बहुत अच्छी लगती है, विटामिन सी की गोलियाँ हैं। और ये है पोकड़ा, तो हम पोकड़ा बोलते हैं। इसकी आप दांडी देख सकते हो, मतलब कि पीछे की जो उसकी डंठल है ना वो तो रेड कलर की है, मतलब रेड नहीं पिंक बोल सकते हो, तो कुछ इस काइंड ऑफ से है। इसका नाम हिंदी में क्या है मुझे नहीं पता है। और इस बॉक्स में ना मेरे लिए surprise लाए थे राज के पापा ने, बोला कि मैं आपके लिए surprise लाई हूँ, लाया हूँ, तो मैं बहुत खुश हो गई because मुझे लगा यार क्या होगा क्या नहीं, बट मैंने जब खोला ना फ्रेंड्स तो मुझे अच्छा तो लगा, बट मेरे काम का नहीं है, मतलब मेरे काम का तो है पर सबके काम का है ये। तो ये है ग्लास, उन्होंने बोला कि आपके लिए surprise है, तो मुझे लगा मेरे लिए कुछ पर्सनल चीज़ लाए हैं, लाइक मेकअप का सामान वगैरह ऐसा कुछ, तो मुझे लगा। <laughs> तो मैं बहुत surprise हो गई थी। और जब देखा ना वो खोल के बॉक्स तो बहुत नाराज़ भी हो गई, बट बहुत अच्छे थे, क्यूट से थे वो ग्लास। तो ये देखिए यहाँ पर मैं ना खुशी का ब्लाउज़ स्टिच कर रही थी, वो बहुत परेशान कर रही थी, पहले मेरा स्टिच करो, मेरा स्टिच करो ब्लाउज, तो मैंने उसका ब्लाउज़ स्टिच कर दिया। देखेंगे मेरा वाला कल करेंगे अभी। तो स्टिच करने के बाद खुशी ने जो है मुझे शाम में बहुत परेशान किया, मम्मा मुझे साड़ी पहननी है, मुझे साड़ी पहना के दो, अगर आप नहीं पहनाओगे ना तो मैं खुद से पहन लूँगी, और ऐसा वैसा बोलने लगी। तो मैंने सोचा चलो यार ये तो परेशान करना नहीं छोड़ेगी। और हमारी खुशी का ऐसा है ना, अगर उसके माइंड में कुछ आ जाए ना तो बस वही जिद पकड़ के बैठ जाती है। तो उसने बहुत तैयारी करी थी साड़ी के लिए, सा, सारा कुछ सामान निकाल के रखा था मैंने उसने। और जब उसे साड़ी अच्छी नहीं लगी ना, बोलने लगी फूली फूली पहनाई है और ऐसा वैसा, तो नाराज़ हो गई और उसे अच्छा नहीं लग रहा था।
बोलने लगे, आपने मुझे साड़ी अच्छे से वेयर नहीं कराई है मम्मा। तो वो इतनी छोटी है और मेरी साड़ी उसे मतलब जितनी साड़ी उसने पहनी है ना, जितनी वेयर करी है, उतनी टकिंग करी है तो वो फुली फुली ऑब्वियसली लगने वाले ही है ना। तो वो सुनने को तैयार ही नहीं थी। मैंने बोला, बेटा, ये तुम्हारे साइज़ की नहीं है तो इसमें ज़्यादा टकिंग करेंगे तो फिर फूली फूली ही लगेगी ना बेटा। तो वो बोल रही थी, नहीं मम्मा, आपने मुझे अच्छे से वेयर नहीं कराई है तो बस ऐसा है हमारी खुशी मतलब मानने को ही तैयार नहीं होती है। तो ये देखिए, मैं उसको बोल रही थी, चलो बेटा पोज दो अच्छे से और अच्छे से दिखाओ कैमरे में। बट वो ना बहुत नाराज़ हो रही थी और अपना मुँह छुपा रही थी और बोल रही थी। मैंने उसे बोला, आंटी को दिखा के आ तो साड़ी और ब्लाउज मतलब कि मेरी देवरानी। तो वहाँ पर भी नहीं जा रही थी, नहीं मुझे नहीं जाना है, मुझे अच्छे से साड़ी नहीं वेयर कराई आपने, ऐसा वैसा गुस्सा कर रही थी। तो ये देखिए, यहाँ पर ना मुँह छुपा रही थी, बोल रही थी, मुझे आपके कैमरे में नहीं आना, आपके वीडियो में नहीं आना, मुझे जीभ दिखा रही थी, ऐसी है हमारी खुशी, आप देख सकते हो। तो हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हो आप? और मैंने ना आज खुशी का ब्लाउज़ स्टिच किया है, आप लोगों ने तो देखा ही होगा, फिर भी मैं एक बार आपको बता दूँ। तो गणपति विसर्जन के लिए बोल रही थी खुशी कि मैं साड़ी पहनूँगी मम्मा तो उसका एक पुराना वाला ब्लाउज़ था वो भी गोल्डन कलर का ही स्टिच किया था मैंने, बट वो उससे नहीं आ नहीं रहा था तो इस वजह से मैंने ये न्यू सिलवा के दिया है उसे स्टिच करके, ये देखिए कुछ इस काइंड ऑफ़ से है। तो मैंने ना आधे घंटे में ही उसको जो है वो ब्लाउज़ स्टिच करके दिया था और बेटियाँ कितनी बड़ी हो जाती है ना। पिछले साल ही मैंने उसे एक ब्लाउज़ स्टिच किया था जो उसको बिल्कुल भी मतलब हो नहीं रहा था तो मैंने सोचा चलो यार एक और बना के देते हैं because हम जो है घर के ही स्टिच करने वाले हैं। तो उसने अभी साड़ी पहनी थी, बोल रही थी मम्मा मुझे साड़ी पहना के दो, साड़ी पहना के दो। तो ब्लाउज़ स्टिच किया है तो ऑब्वियसली वो साड़ी तो पहनने ही वाली है। तो उसे ना सब्र ही नहीं रहता है कब स्टिच करेगी मम्मा और कब मुझे पहनने के लिए मिलेगा, ऐसा है उसका। तो जब मैं स्टिच करती हूँ ना तभी वो दो तीन बारी जो है लटका लेती है मतलब ऐसे पकड़ती है, ऐसे <laughs> पकड़ती है, मम्मी कैसे, कैसा लग रहा है ऐसा बोलती है। तो बस यही था। और मुझे आ, क्या नाम है, गायत्री कांबले, गायत्री कांबले जी जो है ना, उनका मुझे बार बार कमेंट आ रहा है कि मैम आप अपनी डिलीवरी का एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करो। तो मैं देखूँगी, मैं एक वीडियो उस पर डेफिनेटली बनाने वाली हूँ, स्पेशल वीडियो बनाऊँगी, देखूँगी। तो वो है ना शायद से प्रेग्नेंट है, उन्होंने मुझे मैसेज किया था कि मैम मैं प्रेग्नेंट हूँ और मुझे बहुत डर लगता है, तो मुझे आप अपना एक्सपीरियंस बताइए, मेरे साथ शेयर कीजिए। तो देखूँगी मैं कल या तो फिर परसों के दिन में जो है वो वीडियो अपलोड कर दूँगी।
तो चलिए फिर मैं मेरा जो ये व्लॉग है यहीं पर एंड कर देती हूँ। और हमारी मतलब मैं आज मेरा वाला ब्लाउज़ स्टिच करने वाली थी बिकॉज़ हमारे हाथ की जो आरती है ना, सार्वजनिक गणपति की जो आरती है ना, वो हमारे हस्ते मतलब हमारे हाथ से होने वाली है। तो संडे के दिन है हमारे हाथ से। तो मैं ब्लाउज़ स्टिच करने वाली थी आज, मैंने कटाई वगैरह करके रखा, बट खुशी ने मैंने जब मेरे ब्लाउज़ की कटाई करी ना फ्रेंड्स, तो आपको क्या बताऊँ, मेरे मतलब वो भूतनी के जैसे मेरे वो बोलते हैं ना कि शरीर में प्रवेश कर जाते हैं भूतनिया, तो उस काइंड ऑफ से उसने इतना मुझे परेशान किया, नहीं मम्मा मेरा ब्लाउज़ स्टिच करो पहले, मेरा करो। तो फिर मैंने खाना वगैरह खाया और फिर खाने के बाद मैंने एक डेढ़ बजे जो है मैं मशीन पे बैठी और स्टिच करने के बाद जो है एक ब्लाउज़ स्टिच किया खुशी का, और फिर मेरा मूड जो है ऑफ हो गया। तो मैंने मेरा जो ब्लाउज है कटाई करके वैसा ही पड़ा है, देखूँगी कल स्टिच कर लूँगी, बिकॉज़ कल तो मुझे करना ही करना है, डेफिनेटली करना ही पड़ेगा, क्योंकि कल है सैटरडे और परसों है संडे। तो संडे के दिन हमारे हाथ की जो आरती है ना वो है, तो मुझे वो ऑरेंज कलर की जो साड़ी मैंने आपके साथ शेयर करी थी, ग्रीन और ऑरेंज, वो वाली साड़ी मुझे पहननी है उस दिन संडे के दिन। तो बस यही था मेरा आज का ब्लॉग। तो आप लोगों को मेरे अगर ब्लॉग अच्छे लगे, आप लोगों को मेरे ब्लॉग अगर अच्छे लगते हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट भी कर दीजिएगा कि आपको मेरे ब्लॉग अच्छे लगते हैं या वीडियोस अच्छे लगते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। घर में रहिए, खुश रहिए, अपने और अपने परिवार का ख्याल रखिए। Bye bye.